नमस्कार दोस्तों, मैं चल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कंप्यूटर को ऑन करते ही डिस्प्ले पे कुछ इस तरह का मैसेज क्यों आता है, कंप्यूटर में क्या प्रॉब्लम होने पर ये मैसेज शो करता है, या फिर क्या हम इस मैसेज को बाईपास कर सकेंगे। बाईपास का मतलब दोस्तों कंप्यूटर ऑन होने पर ये मैसेज ना आए, क्या हम वो कर सकेंगे? अगर बाईपास कर भी ले, क्या ये कंप्यूटर के लिए सही होगा? आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपसे इसी के बारे में डिस्कस करूंगा और साथ ही साथ इसको कैसे बाईपास करें वो भी दिखाऊंगा। Then let's start. So guys, हमारा सबसे पहला सवाल था इस टाइप की मैसेज डिस्प्ले पे क्यों आता है? बिकॉज हमारा कंप्यूटर को कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि इसके अंदर कुछ फॉल्ट आने पर ये खुद ब खुद आपको अलर्ट कर दे या फिर आपको बोल दे ये इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसीलिए दोस्तों ये मैसेज आता है। अब चलते हैं दूसरे सवाल पर, कंप्यूटर में कौन सा फॉल्ट होने पर ये मैसेज आता है? सो गाइस, अगर आपके कंप्यूटर में टाइम और डेट सही नहीं है तो ये मैसेज आ सकता है, या फिर आपकी जो हार्ड डिस्क है कंप्यूटर में उस हार्ड डिस्क की कोई प्रॉब्लम हो तब भी ये मैसेज आ सकता है। इसके अलावा और भी कई सारे कॉज है, लेकिन दोस्तों जिस किसी भी कॉज के लिए ये मैसेज आएगी आपकी कंप्यूटर के डिस्प्ले पर, अगर आप इस मैसेज को फर्स्ट टू लास्ट रीड करें तो आप जान सकेंगे आपके कंप्यूटर में कहाँ पर प्रॉब्लम है। सो गाइज, मेरे केस में ये मैसेज हार्ड डिस्क के लिए आया है। अगर आप ध्यान से देखें इस मैसेज में सबसे नीचे लिखा हुआ है third master hard disk smart status bad. जी हाँ दोस्तों, यानी कि हार्ड डिस्क का जो हेल्थ है या फिर काम करने की जो क्षमता है वो कंप्यूटर के लिए सही नहीं है, इसीलिए ये मैसेज शो हो रहा है और आपको पहले से ही आगाह कर रहा है कि आप अपनी हार्ड डिस्क की बैकअप ले ले और इसे रिप्लेस कर दे। अब आते हैं तीसरे सवाल पर, क्या हम इसे बाईपास कर सकेंगे? इसका आंसर है हाँ। जी हाँ दोस्तों, हम इसे बाईपास ज़रूर कर सकेंगे, यानी कंप्यूटर ऑन होने पर ये मैसेज शो नहीं करेगा और कंप्यूटर डायरेक्ट ऑन होगा। अब आते हैं लास्ट एंड फाइनल सवाल, क्या इस मैसेज को बाईपास करना या फिर स्किप करना, यानी कि ये मैसेज ना आए कंप्यूटर ऑन होने पर, क्या ये करना सही होगा? जी नहीं दोस्तों, ये करना बिल्कुल भी सही नहीं होगा, क्योंकि ये मैसेज आपको अलर्ट करेगी आपकी हार्ड डिस्क की हेल्थ के बारे में, उसकी काम करने की क्षमता के बारे में। सो ये मैसेज को स्किप नहीं करना चाहिए। फिर भी अगर आप इस मैसेज को आना बंद करना चाहते हो तो मैं वीडियो में डेमो दे दूंगा, आप वहां पर देख के इस मैसेज को आना बंद कर सकेंगे। सो गाइज, इसे कैसे बंद करते हैं चलिए देखते हैं। इसके लिए हमें जाना होगा बायोस सेटिंग में।
जैसे कि गाइस आप देख रहे हो सबसे ऊपर लिखा हुआ है press D E L to run setup. यहाँ पर और एक इम्पॉर्टेंट बात गाइस, ऐसा नहीं कि आपके लिए भी D E L button press करना पड़े। अलग-अलग मदरबोर्ड के लिए अलग-अलग कीज़ होते हैं। मैं यहाँ पे N sixty eight motherboard use कर रहा हूँ, इसलिए डी ई एल की। गाइस आप एक बात पे ध्यान दीजिए, to run setup, to run setup आपको यहाँ पर जाना है। सो हमें कंप्यूटर की कीबोर्ड की डी ई एल बटन को प्रेस करके बायोस में जाना होगा। यहाँ पर रहा मेरा डी ई एल बटन, मैं इसे प्रेस करके बायोस में एंटर करूँगा। सो ये मैं आ गया बायोस सेटिंग्स में और सबसे ऊपर आप देख सकते हो स्टैंडर्ड बायोस फीचर्स और यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्फ़िगर टाइम एंड डेट, यानी उस ऑप्शन पे टाइम एंड डेट कॉन्फ़िगर होगा। चलिए नीचे चलते हैं एडवांस बायोस फीचर्स में। ये हम आगे एडवांस बायोस फीचर्स में आप यहाँ पर देख सकते हो कॉन्फ़िगर हार्ड डिस्क। जी हाँ दोस्तों, हमें इस ऑप्शन पे ही जाना है। यहाँ पर जाके हम अपनी हार्ड डिस्क की जो सेटिंग्स है उसे कॉन्फ़िगर कर सकेंगे। यह हम एंटर कर चुके हैं हार्ड डिस्क की सेटिंग्स में। चलिए थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं, नीचे की तरफ आते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो वेट फॉर डी ई एल। यहाँ पर और एक इम्पॉर्टेंट बात गाइस, ऐसा नहीं कि आपके हार्ड डिस्क कॉन्फ़िगरेशन में यही लिखा हो wait for D E L if error, आपके वहाँ और कुछ भी लिखा हो सकता है। आपको यहाँ पर अच्छी तरह से पढ़ के समझना होगा। इन माई केस इसी ऑप्शन एनेबल होने पर हमें ये मैसेज शो कर रहा था। सो गाइस चलिए इसे डिसेबल करते हैं और देखते हैं फिर ये मैसेज आ रहा है या नहीं। ये हमने डिसेबल को सिलेक्ट किया। आप F10 यानी कि जो सेव करने की ऑप्शन है F10 आप यहाँ पर देख सकते हो। इस F10 button को प्रेस करके हम इसे सेव करके एग्जिट हो जाएंगे इस ऑप्शन से। और ये हम बायोस सेटिंग से निकल चुके हैं। अब हमारा कंप्यूटर फिर से रीस्टार्ट हो रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। सो गाइस चलिए देखते हैं कंप्यूटर ऑन होने पर वो मैसेज फिर से आ रहा है या नहीं। ये आया मदरबोर्ड की लोगो। चलिए आगे देखते हैं। नहीं दोस्तों, वो मैसेज नहीं आया। So guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.